कि हम कोई भी नई VIRUS के इन टच आएंगे तो एक बार हमको थोड़ा सा झटका लगेगा। तो ये फ्लू लाइक सिम्टम जो जुकाम करने वाली कम से कम सौ तरह की VIRUS है। जो जो सौ करोड़ करोड़ या हज़ार करोड़ करोड़ वायरसेस है और बैक्टीरिया है और हम हैं, हमारे एक करोड़ करोड़ सेल हैं, इनका आपस में गहरा रिश्ता है। वो समझता है कि वायरल कोई VIRUS कोई एक्सटर्नल सी चीज़ है, बाहरी चीज़ है, मेरी बॉडी में कहीं घुस जाएगी। अगर इन VIRUS से बचना है तो हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग करें। किसी हेल्दी बंदे का वायरल फीवर कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
नमस्कार, D5 channel hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज एक बार फिर हमारे स्टूडियो में आए हैं Dr Amar singh Azad ji. डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार जी सभी व्यूअर्स को।
डॉक्टर साहब, आजकल वायरल फीवर बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो ये वायरल फीवर क्यों होता है?
मतलब वायरसेस क्या हैं ये जानना पहले ज़रूरी है कि वायरसेस चीज़ क्या है।
जी।
आम जो जो व्यक्ति डर रहा है वायरल फीवर से या कोरोना से, वो समझता है कि वायरल कोई VIRUS कोई एक्सटर्नल सी चीज़ है, बाहरी चीज़ है, मेरी बॉडी में कहीं घुस जाएगी तो उसको VIRUS के बारे में कुछ पता नहीं है, उसको VIRUS को दुश्मन की तरह वो ट्रीट कर रहा है लेकिन ऐसा रिलेशनशिप ह्यूमन बॉडी का VIRUS से नहीं है
जी, जी, जी। जी।
हमारी बॉडी में जैसे मान लीजिए एक करोड़ करोड़ हमारे बॉडी सेल हैं एक करोड़ करोड़, उसमें दस करोड़ करोड़ तो बैक्टीरिया है अकेले दस करोड़ करोड़, यानी कि हमारी बॉडी के नंबर ऑफ सेल से दस गुना ज़्यादा और सौ करोड़ करोड़ से लेके एक हज़ार करोड़ करोड़ तक वायरसेस हैं हमारी बॉडी में।
जी, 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 जी
अब देखिए हम क्या चीज़ हैं कुदरत ने, और वो सारे कोई बिना मतलब के नहीं बैठे हुए उनका जो जो सौ करोड़ करोड़ या हज़ार करोड़ करोड़ वायरसेस है और बैक्टीरिया है और हम हैं, हमारे एक करोड़ करोड़ सेल हैं, इनका आपस में गहरा रिश्ता है आपस में क्योंकि हम इन्हीं से इवॉल्व हुए थे और ये इवॉल्व होके हमारे अंदर भी बैठे हैं जिनसे हम इवॉल्व हुए हैं तो इनका रोल क्या है?
जी, जी जी, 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 जी।
इनका रोल मैं अक्सर कहता हूँ कि इनका रोल ब्रह्मा का भी है, विष्णु का भी है और शिव का भी है ये हमारे ब्रह्मा भी हैं क्योंकि इन्हीं से हम पैदा हुए हैं ये ये रचन हमारे रच रचनहारे हैं विष्णु का भी है क्योंकि ये हमें पालते हैं क्योंकि हमारे पेट में बैठे हुए ये हमें पाल रहे हैं, हमारे भोजन और हमारे शरीर के बीच में ये एक लिंक है, हमारे भोजन को पचाते हैं, उसमें से जो नहीं होता पूरा कर लेते हैं, जो टॉक्सिन होता है उसको हटा लेते हैं।
जी। जी, जी। जी,
इसी तरह मिट्टी में भी हैं, तो मिट्टी में प्लांट रूट्स और उसके बीच में एक कड़ी है तो ये ये पूरे का पूरा ब्रह्मा विष्णु का काम तो है ही है, शिव का भी काम है।
जी।
अगर कोई बड़ा जीव, बड़े जीव का एक नेचर का नियम है कि बड़े जीव ने अपनी उम्र भोग करके वापस मरना है तो उसका काम भी इनको इन्हीं को दिया गया ये ये उसका वो काम भी करते हैं।
जी, जी,
तो ये तीनों ब्रह्मा विष्णु महेश का काम ये करने वाले हमारे ये पार्ट एंड पार्सल हैं। हम तो इसको दोस्त कह सकते हैं, लेकिन वो शायद दोस्ती से भी गहरा रिश्ता है हमारा उनको ये उनको ये नहीं पता कि वो हमारे दोस्त हैं कि हम कोई अलग चीज़ है, वो अलग है, वो अलग अलग वाली स्थिति नहीं है, वननेस की स्थिति में है।
जी, जी। जी।
तो वो हम सारे इकट्ठे होकर के ये पूरी बॉडी को एक यूनिट के तौर पे चलाते हैं।
जी।
तो इसलिए ये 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 समझना बिल्कुल गलत है कि VIRUS कोई एक्सटर्नल एनिमी है, ऐसा ऐसा रिलेशनशिप हमारा नहीं है।
जी।
तो हम जब ये ये वायरसेस थी या बैक्टीरिया थी अकेले, तो जब हम इवॉल्व हो रहे थे तो हमें कुदरत ने एक इम्यूनिटी नाम की चीज़ दी।
जी।
यानी कि हम इनके होते हुए भी इवॉल्व किए और और यहाँ तक पहुँचे ह्यूमन बीइंग तक। तो वो जो मैकेनिज्म है बॉडी के अंदर वो कोई फिक्स नहीं होता।
जी।
वो यही बैक्टीरिया बनाते हैं उस मैकेनिज्म को।
जी।
मान लीजिए एक बच्चा जन्मा आज, वो बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं, होती है ना उनको इन्फेक्शन होती हैं, तो कुछ इन्फेक्ट कुछ तो इम्यूनिटी वो माँ से लेके जन्म जन्म लेते हैं और कुछ इम्यूनिटी वो सराउंडिंग से लेते हैं।
जी। जी। जी।
फिर जैसे मान लो एक कोई कोई बैक्टीरिया या VIRUS गई अंदर, उसने हमको एक दो दिन बुखार किया, लेकिन फिर लाइफ भर के लिए हम उसका इम्यून हो गए, वो हमारे शरीर में फिरती रहेगी, सैर वैर करेगी अपनी, लेकिन हमें बीमार नहीं करेगी।
जी। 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 जी।
तो ये मैकेनिज्म ही ऐसा है कि हम कोई भी नई VIRUS के इन टच आएंगे तो एक बार हमको थोड़ा सा झटका लगेगा, फीवर होगा, जुकाम होगा, छींकें आएंगी, या पेट वाली VIRUS है तो थोड़ा सा लेटरिन पतली आएगी या पेट दुखेगा, तो वो एक फ्यू डेज़ का मसला होता है।
जी। जी।
फ्यू डेज़ के बाद उसी उसी माइक्रोब के साथ, उसी बैक्टीरिया के साथ, उसी VIRUS के खिलाफ हमारी इम्यूनिटी बन जाती है। तो ये रिलेशनशिप हमारा उनसे बहुत करोड़ों सालों का है और अब भी वो वैसे ही चल रहा है।
जी।
तो इसलिए ये ये नहीं समझना चाहिए कि VIRUS कोई कोई फ्लू फ्लू वाली VIRUS या कोरोना VIRUS या या वायरल फीवर करने वाली VIRUS कोई आ गई। फ्लू फ्लू जो जुकाम, फ्लू के जुकाम आम भाषा में इसको बोलते हैं हम जुकाम।
जी।
तो पुराने ज़माने में लोग कहते थे कि जुकाम का इलाज कर लो तो एक हफ्ते में ठीक हो जाता है, ना कर लो तो सात दिन में ठीक हो जाता है।
जी।
तो उसने अपने आप ही हफ्ते में ठीक होना ही होना है।
जी।
तो ये फ्लू लाइक सिम्टम जो जुकाम करने वाली कम से कम सौ तरह की VIRUS है जिसमें ये जो बदनाम हुई है, पहले फ्लू चल रही थी बदनाम और आजकल कोरोना VIRUS बदनाम हो गई है।
जी।
तो ये कोई खास बात नहीं है, ये ऐसे ही चलता है, आज नहीं, ये करोड़ों लाखों सालों से जब से मनुष्य बना इस धरती पे ये रिश्ता चलता ही है कि वो हमें थोड़ा सा बीमार करेंगे, फिर हम हमारी इम्यूनिटी उसको, लेकिन उसमें कौन मरता है?
जी। जी।
मरेगा वो जो शिव वाला रोल है कि इनको रोल दिया हुआ उन्होंने शिव का, तो जो कमजोर होगा, वीक होगा, वो मरेगा।
जी। जी।
अब चाइना, ये कोरोना वाली, आप चाइना वाली सारे फिगर्स देख लो, कौन मर रहा है? सिक्सटी, फिफ्टी, सिक्सटी वाले वो लोग, या तो वो हार्ट के पेशेंट है, या वो किडनी के पेशेंट है, या वो अस्थमा के पेशेंट है, या वो डायबिटिक्स हैं, या वो स्टीरॉयड खा रहे हैं, या एच I we, जिसकी भी इम्यूनिटी डाउन है वो मर रहे हैं।
जी। जी।
बच्चों को नहीं हो रही, या यूथ को नहीं हो रही, हो नहीं रही।
जी।
तो ये इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नॉर्मल सा रोल है माइक्रोब्स का, शिव का, कि इनका उनको नेचर ने रोल दिया कि जो वीक है उनको हटा देना है।
जी। जी।
तो हमारा क्या बनता है, हम हम क्या कर सकते हैं कि हम अपने आप को स्ट्रांग करें।
जी।
अगर इन VIRUS से बचना है ये स्ट्रांग आदमी का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते।
जी। जी।
अगर हम अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग रखें लॉन्ग टर्म में, यानी जो जो बातें हम करते हैं कि अच्छा खाना खाएं, अच्छा अच्छा हम स्ट्रेस फ्री रहें, एक्सरसाइज एक्सरसाइज करें, योगा करें।
जी। जी।
अब सिंपली योगा करने वाले का, का कोई VIRUS क्या बिगाड़ लेगी?
जी।
जो आदमी प्राणायाम कर रहा है उसको नमूनिया कैसे हो जाएगा? होता ही नहीं है, होता ही नहीं है।
जी।
और अच्छा नेचुरल डाइट खाने वाले को कुछ कुछ भी नहीं होता। जो रॉ खा रहा है और अच्छा खाना खा रहा है उसको कुछ नहीं होता।
जी।
तो ये सारे का सारा जो तो जो सारा जो जो पूरा का पूरा जो जो इतना बड़ा डर का बना हुआ है माहौल, ये कहीं ना कहीं इसमें कुछ कुछ गड़बड़ लगती है।
जी।
कोई वेस्टर्न इंटरेस्ट है जो जानबूझ के ये डर वाला माहौल फैला करके ये सारे का सारा डैमेज कर रहे हैं। अब डर देखो, एक वेल नोन बात है कि आप किसी आदमी को डरा दो, उसको सिंपल जुकाम भी होगा, अगर उसको कह दोगे तो तुझे कोरोना VIRUS है तो वो मर जाएगा, उसको निमोनिया हो जाएगा।
जी। जी। जी।
और डर इम्यूनिटी का सबसे बड़ा बैरी है।
जी।
और ये लोग देखो, ये वो साइंटिफिक फैक्ट को पूरे का पूरा नेगेट करके इतना ज़्यादा ह्यूज लेवल पे डर फैला रहे हैं कि उल्टा ये बीमारी कर रहे हैं।
जी।
ये मोस्ट अनएथिकल है। तो ये जो डर वाला माहौल है इसको इसको नहीं नहीं करना चाहिए। ये ब- बहुत बुरी बात है।
जी।
अब इसके अंकड़ों की अंकड़ों पे जाएं हम लोग। देखो, अब मान लीजिए सौ आदमी के अंदर ये VIRUS गई।
जी। जी।
पहली बात तो रेस्पिरेटरी VIRUS को कोई रोक नहीं सकता।
जी।
रेस्पिरेटरी VIRUS हवा में आ जाते हैं। जैसे हम बात कर रहे हैं, जब मैं बात कर रहा हूँ, मान लीजिए मेरे अंदर कोई VIRUS है, कोरोना VIRUS है या फ्लू की VIRUS है, तो हवा में आ जाएगी पूरे में।
जी। जी।
तो इस हवा में जो भी सांस लेगा उसके अंदर जाएगी।
जी।
तब उसको कोई रोक सकता है?
जी।
अब बसों में जाना है, स्कूल बच्चों में स्कूल जाना है, लोगों ने काम करने हैं, मतलब कहाँ किस किस को रोकोगे आप?
जी।
एक भी एक हज़ार आदमी में एक के एक के अंदर भी वो VIRUS होगी तो वो हवा में आ जाएगी, हवा से आप, आप आपके अंदर जाएगी।
जी।
तो इसलिए रेस्पिरेटरी वायरसेस को कोई रोक नहीं सकता है। पहला फैक्ट तो ये याद रखना चाहिए, रोकने की कोशिश इसको बेकार है। नंबर दो पे अगर सौ आदमी के अंदर वो VIRUS गई तो पचास को तो कोई सिम्टम नहीं होगा।
जी। जी।
ये सिम्टम होगा, VIRUS गई, उसकी बॉडी ने हमारे बताए बिना ही उसको पूरा कंट्रोल कर लिया, कुछ नहीं करने दिया।
जी।
बीस में बीस के अंदर माइल्ड सिम्टम आएंगे, हल्का सा थोड़ा सा जुकाम होगा, सूं सांसी होगी और वो आदमी को इग्नोर करेगा और वो अब ठीक हो जाएगी।
जी। जी।
और बीस में थोड़े से मॉडरेट आएंगे कि उसको बुखार भी होगा, थोड़ा जुकाम ज़्यादा होगा, छींकें वीकें लगेंगी और वो कुछ थोड़ी बहुत अपने घर का घर में कोई किसी केमिस्ट से या अपने घर में पड़ी दवाई खाएगा, दो चार दिन में वो गरारे करेगा या कुछ लेगा तो ठीक हो जाएगा।
जी। जी।
बाकी रह गए दस परसेंट।
जी।
ठीक है, वो दस परसेंट में सीवियर होगा थोड़ा सा, कि उसको बुखार बहुत ज़्यादा होगा, उसको जुकाम भी बहुत ज़्यादा होगा, उसको रेस्ट करना पड़ेगा, उसको उसको कहीं कहीं डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा।
जी।
तो वो दस परसेंट वाला जो माजरा है सारा, उसमें नब्बे परसेंट तो माइनस है। इसका मतलब ये नहीं कि उस दस परसेंट में ही, अब उस दस परसेंट में भी कितने परसेंट लोग हॉस्पिटल में जाते हैं ये फिर डाउटफुल है। मुझे लगता है कि उस दस परसेंट में भी सिर्फ दस परसेंट जाते हैं, यानी कि टोटल का सौ के अंदर VIRUS गई तो उसका एक परसेंट सिर्फ हॉस्पिटल में जाएगा।
जी।
ये जो सारा न्यूज़ आ रही है सारी उस एक परसेंट का माजरा है कि इतने में ये पॉजिटिव आ गया, ये नेगेटिव आ गया, इतने मर गए, इतने बीमार हो गए, इतनों को नमोनिया हो गया, तो वो, वो उसमें नाइन्टी नाइन परसेंट तो माइनस है वैसे ही।
जी।
तो ये पूरे का पूरा वायरल वायरल फीवर का हमको याद रखना चाहिए कि ये जो अंकड़ों वाला काम है ये हमें याद रखना चाहिए। कभी भी जो जो रिपोर्टें आ रही हैं, मीडिया पे आ रही है या अखबारों पे आ रही है, वो सिर्फ वन परसेंट की बात हो रही है। नाइन्टी नाइन परसेंट चुप चपीते घूम रहे हैं और फैला रहे हैं।
जी।
और कोरोना VIRUS को कहीं चीन से थोड़ा आना है, कोरोना VIRUS सब जगह है। कोरोना VIRUS कोरोना VIRUS एक VIRUS नहीं है पहली बात तो। कोरोना VIRUS आगे फिर हंड्रेड किस्म की कोरोना वायरसेज हैं।
जी।
तो वो वो किसी ना किसी शक्ल में कहीं ना कहीं हैं। तो वही जो पर्टिकुलर VIRUS होती है, ये ये क्या होती है कि कोई VIRUS जब नई होगी, उसको मान लीजिए कोई कोई किसी एनिमल की VIRUS है, जैसे वो कह रहे हैं कि चाइना में एनिमल जो मीट मार्केट है उससे स्प्रेड भी, तो मान लीजिए किसी ये एनिमल की VIRUS थी, ह्यूमन बीइंग उसके इन टच नहीं थे पहले, अब नए आए हैं तो एक बार वो करेगी फीवर वीवर कुछ ना कुछ करेगी वो, क्योंकि क्योंकि पहले ह्यूमन पॉपुलेशन उसके टच में नहीं थी, ह्यूमन पॉपुलेशन के अंदर उसकी इम्यूनिटी नहीं है, तो वो सिम्टम करेगी, फीवर करेगी, जुकाम करेगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो सबको मार देगी।
जी। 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 जी।
उसमें से वही मरेंगे जो जो बहुत वीक होंगे। और ये आज नहीं हो रहा, ये पहली बार कोरोना VIRUS से नहीं हुआ, फ्लू से मान लीजिए ये बोल रहे हैं चार हज़ार बंदा मर गया कोरोना VIRUS से, अब पैंतीस हज़ार तो हर साल अमेरिका में मरता है फ्लू से।
जी।
इसके इस बात के बावजूद कि वहाँ हर साल फ्लू का शॉट भी लगता है और और फिर फिर पैंतीस हज़ार बंदा मरता है और, और उसके कोई, कोई है नहीं है नहीं कोई भी।
जी।
और डेढ़ लाख बंदा तो इंडिया में टीबी से मरता है हर हर साल हर साल। तो इन्फेक्शन डिजीज से डेढ़ करोड़ बंदा मरता है पूरी दुनिया में एक साल में, डेढ़ करोड़।
जी।
तो ये ये बातें जो हैं ये ये पता नहीं क्यों इतनी ज़्यादा हाइप हो रही हैं, मुझे नहीं लगता इसकी ज़रूरत है।
जी।
आ, ये इसकी कोई किसी वायरल फीवर से, किसी भी VIRUS से डरने की ज़रूरत नहीं होती।
जी।
उसके सिर्फ मेजर्स लेने चाहिए हमें, मुझे लगता है।
जी। डॉक्टर साहब, अगर फ्लू हो जाता है तब क्या करना चाहिए या किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए?
हमने ये बहुत ज़रूरी है, मुझे लगता है कि व्यूअर्स को ये हमको टिप्स बताने बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको वायरल फीवर हो जाए या आपकी फैमिली में किसी को हो जाए तो हमको क्या करना है।
जी।
तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। आपको पहली बात तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी हेल्दी बंदे का वायरल फीवर कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
जी।
सिर्फ वीक उसमें जो रिस्क में आते हैं वो वन परसेंट वीक होते हैं, तो उस वन परसेंट में हमको नहीं आना चाहिए।
जी।
तो उसको हमको लॉन्ग टर्म अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग रखनी चाहिए। वो वही मेथड हैं कि हेल्दी हेल्दी खाना, हेल्दी लाइफस्टाइल, अपना mind stress free mind, exercise अच्छी करनी, योगा करना।
जी।
जो आदमी ये कर रहा है उसको वायरल फीवर टच करेगा भी तो बहुत हल्के फुल्के सिम्टम देगा, हल्के फुल्के, और दो दिन दो दिन में तीन दिन में उड़ जाएंगे वो।
जी। जी।
मान लीजिए आपको फिर भी आपको लगता है कि नहीं ये वो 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 तो चलो है ही इम्यूनिटी मेरे पास, लेकिन फिर भी मुझे कुछ एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस लेनी है, तो मैं आपको पाँच दस ऐसी चीज़ें बताता हूँ जिस जो करेगा बंदा उसको कुछ कुछ नहीं होगा।
जी। जी।
तो सबसे पहले अगर आपको वायरल फीवर हो गया है तो सबसे पहला काम जो करना है वो है कि सॉलिड फूड बंद कर देना है।
जी।
खाना नहीं खाना। क्योंकि नेचर का एक नियम होता है कि नेचर एक काम एट ए टाइम कर सकती है।
जी।
आपको फीवर हो रहा है ना, अब आपके फीवर से आपको बचाएगी।
जी।
अगर आप खाना हैवी खाते रहोगे तो नेचर का पूरे का पूरा ध्यान खाने में लग जाता है, तो वो आपका जो कम्युनिटी वाला काम है वो नेचर नहीं कर पाएगी।
जी।
तो सबसे पहला काम करना है कि आपको सॉलिड फूड छोड़ देना है।
जी।
ओनली लिक्विड्स। तीन दिन सिर्फ चाहिए। तीन दिन अगर आपने खाना ठीक से खा लिया और आपको अपने बॉडी को पूरा टाइम दिया, पूरी अपॉर्चुनिटी दी उसको लड़ने की, तो तीन दिन में वो बॉडी आपकी ऊपर ऊपर हो जाए आ जाएगी और VIRUS नीचे रह जाएगी।
जी।
उसमें आप देखिए जो ले सकते हैं फ्लूइड्स क्या क्या लेने हैं, फ्लूइड्स क्या क्या लेने हैं।
जी।
उसमें जूसेस हैं, फ्रूट जूसेस हैं।
जी।
फ्रूट जूसेस में सबसे बढ़िया जूस होता है ये सिट्रस फ्रूट का खट्टे जूस जो है, संतरा है, कीनू है, मौसमी है, पाइनएप्पल है, जिसमें थोड़ा खटास हो, खटास हो।
जी।
तो खटास किस चीज़ की होती है? विटामिन सी की।
जी।
नेचुरल फॉर्म में विटामिन सी इतना बढ़िया इम्यूनिटी मॉड्यूलेटर है कि उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता, गोली की शक्ल में नहीं, नेचुरल।
जी।
तो एक तो वो जूसेस पीने हैं बार बार।
जी।
फिर दूसरा नारियल पानी, वंडरफुल सोर्स, जो जो सोर्स है वो विटामिन सी की, और जो नेचुरल हमारी बॉडी को वाइट करने के लिए चाहिए चीज़ें, वो सबसे एक वंडरफुल वंडरफुल चीज़ है वो।
जी।
तीसरा है हमारे पास वेजिटेबल जूसेस।
जी।
पेठे का जूस है, खीरे का जूस है, घिया का जूस है, वीट ग्रास जूस है, वो है। और नंबर चार पे हैं कुछ काढ़े, कषाय, कषाय होते हैं, कषाय बोलते हैं हिंदी में उसको।
जी।
काढ़ा उसका क्या, पाँच मिनट बॉयल करना, दो मिनट ठंडा करना और गुड़ या शक्कर डाल के पी लेना गरम गरम।
जी।
तो उसमें आप तुलसी का कषाय पी सकते हो, कड़ी पत्ता का कषाय पी सकते हो, पीपल का कषाय पी सकते हो, जिसका जीरे का कषाय पी सकते हो, आपके मित इसका अजवाइन का कषाय पी सकते हो।
जी। जी। जी।
तो कितनी चीज़ें हमारे आसपास में पड़ी हैं। तो इसका जो दालचीनी होती है, दालचीनी का पी सकते हो।
जी।
तो ये एक तो ये, ये कषाय, तो ये इनके लगभग लगभग बॉडी वेट के हिसाब से बारह से सोलह ग्लास तीनों चारों चीज़ों के मिला करके।
जी।
मान लीजिए पहले जूस पी लिया, फिर आपने कषाय पी लिया, फिर आपने कोई वेजिटेबल जूस पी लिया, फिर नारियल पानी पी लिया, तो ऐसे ही पीते रहना। खाने वाली चीज़ कोई नहीं खानी पहला दिन तो।
जी।
सेकंड डे पे इन चीज़ों को थोड़ा सा कम करके पीने वाली चीज़ों को थोड़ा सा कच्चा रॉ फूड ले लो आप।
जी।
रॉ फ्रूट ले लो या रॉ सलाद की शक्ल में जो नरम सलाद हो, खीरा जैसे टमाटर, टमाटर टमाटर is also very good source of vitamin C.
जी।
तो उसको ले लेना है। थर्ड डे पे थोड़ा सा और लिक्विड्स को कम करके रॉ फूड को बढ़ा देना और एक आध मील थोड़ा सा नरम पका पका हुआ भी खाना खा खा लेंगे। बस तीन दिन की बात होती है।
जी।
तीन दिन के बाद कोई वायरल फीवर नहीं चलता। अगर आपने तीन दिन बॉडी को फुल अपॉर्चुनिटी दे दी तो वो नहीं चलेगा। एक कुछ चीज़ें मुंह में रखने वाली होती हैं, वंडरफुल थिंग्स।
जी। जी।
जैसे मान लीजिए आप लहसुन की एक एक जो क्लव है, वन क्लव मुंह में रख लेंगे, उसको धीरे धीरे बाइट करते रहेंगे और आधा घंटा घंटा लगा के उसको मुंह में घोल देंगे।
जी।
Wonderful antiviral wonderful antiviral और, और, और कोई मतलब नहीं टच कर जाए आपको कोई VIRUS.
जी।
फिर लौंग है, लौंग को मुंह में रख, छोटी इलायची है उसको मुंह में रख सकते हैं, अदरक को मुंह में रख सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये जो चीज़ें मुंह में रखने वाली आप जो खाली बैठे हैं तो इसमें मुंह में रख के रख रख सकते हैं। ये मैं जितनी जितनी चीज़ें बोल रहा हूँ इसका मतलब नहीं कि सबने सभी करनी है, इसको बावला हो जाएगा आदमी करता करता ही।
जी। जी।
तो सबने सब नहीं करनी, इसमें से कुछ जो आपको अच्छी लगती है वो कर लीजिए।
जी।
एक होता है इसमें गरारे करना नमक वाले, अच्छा सारा नमक डाल के, एक चम्मच फुल नमक डाल के पानी में, गरम गरम पानी में तो गरारे करने।
जी।
और एक स्टीम,
जी। जी।
स्टीम कम से कम रात को सोते वक्त लेनी लेनी है, दो बार भी ले सकते हैं।
जी।
यूकलिप्टस ऑयल इसमें डाल लेंगे तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया।
जी।
यूकलिप्टस ऑयल आप समझती हैं, ये साउथ से आते हैं, ये वाला सफ़ेदे का तेल नहीं होता, ये साउथ वाला जो नील नीलगिरी पहाड़ियों का सफ़ेदा है और बहुत बढ़िया स्मेल होती है उसकी, तो वो मिल जाता है स्टोर्स पे, आयुर्वेदिक स्टोर्स पे।
हाँ जी, हाँ जी। जी। जी।
यूकलिप्टस ऑयल के दस ड्रॉप्स डाल के आप स्टीम ले लो। तो ये मेजर्स अगर आप ले लेंगे, और उसके अलावा कुछ कुछ कषाय तो बहुत पॉपुलर हैं, जैसे पपीते के पत्ते का कषाय बहुत पॉपुलर है, तो पपीते के अरंड के पत्ते का पर्टिकुलरली एंटीवायरल है, डेंगू में जैसे हम पपीते के पत्ते का कषाय बोलते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये चीज़ें इतनी इतनी कारगर हैं कि मतलब ही नहीं आपके डरने डरने का कोई आपके पास नहीं आना चाहिए जिसका डर बरतो, वो आपका कोई VIRUS, वही VIRUS कुछ नहीं बिगाड़ सकती।
जी।
तो ये पूरे के पूरे अगर मेजर लेंगे तो मुझे नहीं लगता किसी VIRUS से डरने की ज़रूरत है, ना कोरोना से, ना फ्लू से, ना किसी और वायरल फीवर से।
जी।
तो आप इसको एडवांस में अपनी इम्यूनिटी ठीक रखिए लॉन्ग टर्म में, कि आपको कोई बीमारी भी टच ना करे।
जी। जी। जी।
फिर अगर होने लगे या आपकी फैमिली में हो जाए तो ये वाली जो मैं बाद में हमने बात की उसको, उसमें से कुछ भी अगर अडॉप्ट कर लेंगे थोड़े से भी, तो वो आप फ्री हैं उससे।
जी। ठीक हो जाए। जी।
तो ये ये डरने वाली बिल्कुल भी बात नहीं है। ये जो लोग डरा रहे हैं इनका या तो कोई वेस्टेड इंटरेस्ट है, या इनको अपना धंधेबाजी करनी है, कोई बेचना बेचना है कुछ उससे, उसकी वजह से डरा रहे हैं, या कोई और कारण पॉलिटिकल पॉलिटिकल या और इकोनॉमिक कारण होंगे, क्योंकि आजकल कॉरपोरेशन की आपस में भी चलती रहती है टसल।
जी। जी। जी।
तो मुझे ऐसे कुछ कारण लग रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि रियल डरने वाली चीज़ें कुछ हैं।
जी।
तो हम अपने व्यूअर्स को यही कहना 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 चाहिए हमें कि ये डरो मत, आराम से रहो और अपना ये जो मेजर्स बताए हैं ये ये लो और बिल्कुल फ्री माइंड से जियो, कोई VIRUS आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
जी। जी। डॉक्टर साहब, क्या वायरल डिजीज़ हाथ मिलाने से भी फैलती हैं?
हाँ, वो फैल तो सकती है, पर जैसे हमने देखा ना कि रेस्पिरेटरी वायरसेस की प्रिवेंशन कैसे करोगे आप। मान लीजिए एक कमरे में एक बंदा बैठा है, वो सिम्टमलेस है, उसको कोई सिम्टम नहीं है, वो भी तो फैला रहा है।
जी। जी।
अब ये फैलती है, हाथ मिलाने से भी फैलती है, लेकिन ये मुझे लगता है इसको बहुत ज़्यादा फ्लेयर अप कर रहे हैं।
जी।
जैसे मास्क मास्क पहनने वाली बात कर रहे हैं, मास्क का आज तक ये प्रूव नहीं हुआ कि मास्क का साइंटिफिक बेसिस कोई है।
मास्क, जी। जी।
साइंटिस्ट खुद अभी डिसाइड नहीं कर पाए कि मास्क, ऑर्डिनरी मास्क पहनने का कोई फ़ायदा है। वो एन नाइन्टी फाइव जो है वो महंगी बहुत है, वो हर बंदा खरीदेगा नहीं।
जी।
एन नाइन्टी फाइव की प्रोटेक्शन थोड़ी बहुत हो सकती है, लेकिन ऑर्डिनरी मास्क की तो प्रोटेक्शन के बारे में साइंटिस्ट खुद भी डिसाइड नहीं कर पाए कि भी इसका कोई साइंटिफिक वैलिडिटी भी है कि नहीं है।
जी।
तो ये सारी की सारी चीज़ें मुझे लगता है इसलिए कही जा रही हैं कि वो और कुछ कहने को है नहीं।
जी।
और कुछ कहने को है नहीं। तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई ज़्यादा कारगर होंगी। ज़्यादा कारगर ये है कि अपनी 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 इम्यूनिटी की तरफ ध्यान दें और अपने जब जब अगर हो रहा है तो अपने शरीर को एक अपॉर्चुनिटी दें कि वो आपको ठीक करे।
जी।
वो कर रहा है पहले अंदर से, जो जो आप, आपके अंदर कुदरत ने, परमात्मा ने एक इमेंस पावर दी है ठीक करने की, उस पावर को काम करने का अपॉर्चुनिटी दें हम लोग।
जी।
हम अपॉर्चुनिटी नहीं देते, हम धड़ाधड़ वो जुकाम भी हो रहा है फिर भी हम गरम बरम खाए जा रहे हैं।
जी।
और और इसमें इसमें पर्टिकुलरली दूध जो है, दूध और दूध वाली चीज़ें बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए कि दूध जो बलगम पैदा करता है, दूध की कोई भी चीज़ होगी बलगम पैदा करेगी, तो दूध वाली चीज़ स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी है।
जी। जी।
जो गर्म चीज़ें पीनी भी, कषाय वगैरह पीना, दूध नहीं डालना उसमें, तो दूध वाली चीज़ स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी है।
जी।
तो दूध छोड़ने से ही बहुत सारी चीज़ें जो है जो जो सॉल्व हो जाती हैं।
जी।
तो ये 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 जो अपनी बॉडी को अपॉर्चुनिटी देना, अपनी बॉडी को समझना और उसको अपॉर्चुनिटी देना, और को और ये ये वायरसेस के साथ कोई हमारी दुश्मनी नहीं है।
जी। जी।
VIRUS जस्ट वैसे ही जैसे हम हैं वैसे ही वायरसेस हैं, वो अपना अपनी जगह फिर रही हैं, अपना काम कर रही हैं, हम अपना काम कर रहे हैं।
जो आपने कषाय बताए हैं, क्या इनके अंदर गुड़ गुड़ या शहद वगैरह डाला जा सकता है?
शायद मतलब आजकल शायद थोड़ा सा इंडस्ट्रियल हो गया, उसमें एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक बहुत बहुत डाल रहे हैं लोग, तो मुझे लगता है गुड़ और शक्कर ज़्यादा बेहतर है।
जी।
चीनी मत डालें, चीनी इंडस्ट्रियल जो क्रिस्टलाइन चीनी है वो अच्छी नहीं है।
जी।
गुड़ और शक्कर डाल सकते हैं हम लोग, वो हल्का सा गुड़ और शक्कर डाल के पी लें।
जी।
कुछ लोग वैसे भी पी लेते हैं, कोई ज़्यादा टेस्ट इनके बुरे नहीं है, दो तीन को छोड़ के।
जी।
गिलोय का जो कषाय है वो कड़वा है, नीम का कषाय कड़वा है, लेकिन वंडरफुल मेडिसिन हैं ये ये इनकी बात हमने शायद कम की है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हो रहा हो तो ये कषाय सबसे बढ़िया है, इसका पपीते के पत्ते का, नीम का और गिलोय का।
जी। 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 तीनों को एक साथ मिला करके अलग-अलग।
नहीं नहीं एक साथ नहीं पीना, एक साथ नहीं पीना, हाँ अलग अलग पीना, अलग अलग पीना, पीना अलग अलग ही है।
जी।
तो ये ये वंडरफुल कषाय हैं। अगर थोड़ा सा अगर मान लीजिए आपको ज़्यादा हो रहा है तो कड़वे भी हैं तो भी पी लीजिए, कोई बात नहीं।
जी।
अगर मान लीजिए कोई बच्चा है कड़वा नहीं ले रहा तो इनकी गोलियाँ वोली की शक्ल में भी अवेलेबल है, ये ग्लो ग्लोए गोली की शक्ल में अवेलेबल है जी।
जी।
अभी नीम भी गोली की शक्ल में अवेलेबल हो गया, और इसका पपीते के पत्ते के भी कुछ मार्केट में आ गई हैं, लेकिन वो सिर्फ वो नेचुरल फॉर्म में सबसे अच्छा है, नेचुरल फॉर्म वाला प्रेफर करना चाहिए।
जी।
लेकिन ये उन लोगों के लिए जो लोग कड़वा पीने से बहुत बच्चे हैं मान लीजिए तुम नहीं लेते, तो उनके लिए थोड़ा सा मुझे लगता है ये हमको परमिट करना चाहिए कि जो मार्केट की प्रेपरेशंस हैं, अगर बच्चा कड़वा नहीं ले रहा है या उल्टी कर देते हैं कई बार बच्चे कड़वा लेने से, तो लेकिन अडल्ट को नेचुरल फॉर्म में लेना चाहिए।
जी। जी।
Natural form is the best form.
जी। जी। डॉक्टर साहब ने हमें बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें बताई, हमें बताया कि आप अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करके रोग मुक्त रह सकते हैं। डॉक्टर साहब आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जी सबका।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।